अब मैं भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवार अनुजेश प्रताप यादव के चुनाव कार्यालय पर आया हूं। बहुत कुछ चुनाव का माहौल कार्यालय से भी पता चलता है। यहाँ पर देखिए, इस खास बात ये थी कि इस कार्यालय का जब उद्घाटन हुआ तो संगठन मंत्री शाक्य हैं और जो योगी सरकार के मंत्री दूसरे हैं, अब वो उनसे उनका उद्घाटन कराया गया था। वजह यह कि मैनपुरी में शाक्य मतदाताओं की संख्या अच्छी खासी है यादव मतदाताओं के बाद। और अनुजेश जी की माताजी भी दो बार विधायक इस इलाके से रह चुकी हैं। यहाँ पर कुछ पार्टी का कार्यकर्ता है। कैसा चल, आपका नाम क्या है?
कल्पेंद्र भारती मेरा नाम है। यहाँ मैं भारतीय जनता पार्टी का मंडल अध्यक्ष हूँ, यहाँ पे कार्य कर रहा हूँ, यहीं करहल का रहने वाला हूँ।
यहीं के? तो करहल का चुनाव तो बड़ा टफ माना जाता है दूसरी पार्टियों के लिए।
बिल्कुल टफ माना जाता है, लेकिन इस बार चूंकि अनुजेश प्रताप जी जो बहुत ही लोकप्रिय प्रत्याशी भारतीय जनता पार्टी ने जो मैदान में उतारे हैं, उनका हम लोग गांव-गांव जा कर के नुक्कड़ सभाओं के माध्यम से जो बैठक कर रहे हैं, उनमें अपार भीड़ हमारे साथ, अपार जन समर्थन, महिलाओं का, युवाओं का, सभी का बहुत जन समर्थन मिल रहा है। इससे ये साबित होता है कि वो बहुत ही लोकप्रिय और यहाँ करहल विधानसभा से होने वाले विधायक हैं।
आपका क्या नाम है?
मेरा नाम नरेंद्र सिंह कुशवाहा, ग्राम प्रधान हूँ और जिला उपाध्यक्ष भारतीय जनता पार्टी मैनपुरी किसान मोर्चा से हूँ।
आपका क्या नाम है और आप?
हमारा नाम है अमर सिंह कुशवाहा, ग्राम नगला बुधुआ, मौजा अहमदपुर, ब्लॉक बरनाल, जिला मैनपुरी।
आप यहीं करहल के हैं?
नहीं, करहलई क्षेत्र लगता है हमारा, विधानसभा करहलई है।
आप भी BJP के प्रभारी या कोई पद पर हैं?
BJP के BJP सपोर्टर
BJP और आरएसएस का सपोर्टर हूँ सर। आरएसएस में मैं ग्राम ग्राम सभा का वो खंड मतलब का संचालक हूँ।
खंड संचालक।
और आप?
मैं दीपचंद कुशवाहा, नगला बुदुआ, ग्राम अहमदपुर।
अच्छा, एक ही गांव के आप लोग। तो कुशवाहा जी, क्या जातिगत समीकरण के हिसाब से क्या मामला चल रहा है?
अब जातगढ़, जातगढ़ समीकरण से ये है कि अब की बार अनुजेश भाई साहब अच्छे मतों से जीतेंगे। उसका कारण ये है, अभी तक जो भाजपा ने प्रत्याशी हमेशा साक या अदर उतार, उतारे थे, लेकिन अब की बार, अब की बार उन्होंने यादव उतारे हैं।
हाँ, ये भी यादव उतार दिया
तो यादव अगर वोट उन्होंने और फैमिली से हैं और माननीय
और उन्हीं की फैमिली से रिश्तेदार
माननीय श्री मुलायम सिंह यादव जी के दामाद हैं, तो इसलिए अब की बार चुनाव बहुत अच्छी तरीके से भाजपा लड़ रही है।
यानी आप, अरे अब तक तो लड़ाई दूसरे दूसरे, इस बार आपने जो है फूफा और भतीजे में ही लड़ाई करवा दिया।
हाँ, और अब की बार अनुजेश भैया चुनाव अच्छे मतों से जीते।
तो यादव जी लोगों का कुछ
यादव कम से कम सत्तर परसेंट अब की बार BJP में आ रहा है।
तब तो जमानत जब्त हो जाएगी उनकी।
अब जो भी हो, जो भी हो, यादव मतदाता अच्छा अब की बार आ रहा है BJP में। वो
लेकिन एक बात बताओ, करहल में दूसरी पार्टी के नेता का प्रचार करना और चुनाव लड़ना कितना कठिन है?
अच्छा, कठिन तो अब अब कुछ नहीं है, अब तो बिल्कुल कोई कठिनाई नहीं है।
हाँ,
अब तो जैसे मान के चलिए नो प्रॉब्लम। कोई पहले था, पहले किसी जमाना था कि आदमी नहीं चुनाव मतलब दूसरी पार्टी का यहाँ पे करहल क्षेत्र में प्रचार नहीं कर पाता था।
पहले?
अब नो प्रॉब्लम, कोई अब तो आदमी खुशी खुशी किसी भी पार्टी का प्रचार कर सकता, स्वतंत्र है आदमी बाबा जी की सरकार में, कोई डर नहीं।
चलिए ठीक है, अब जरा मैं तेज प्रताप यादव के कार्यालय चलता हूँ।